लोग कहते हैं कि बोद्ध भगवान नहीं है लोग कहते हैं कि बोद्ध भगवान नहीं है भगवान वुद्ध भगवान नहीं है तो ये बात सही है क्योंकि ये बात स्वेम भगवान वुद्ध ने लोगों से कही कि मैं कोई भगवान नहीं हूं मैं एक साधन इंसान हो जिस तरह से आप साधन इंसान हो लेकिन अब सवाल ही उड़ता है कि भगवान घुट को लोग भगवान क्यों मानते हैं तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भगवान बुद्ध के पास में वो सारे गुण और सारी विशिस्थाएं होती है जिसको जो विशेष्टा है भगवान के पास होती है क्योंकि हमें जो परिभासा बताई गई है भगवान की उस परिभासा के अनुसार वो सारे गुण भगवान बुद्ध में नजर आते हैं अब मैं आपको बताता हूं कि भगवान के अंदर क्या-क्या विशेष्टाइं होती है, सबसे पहले विशेष्टा यह होती है, कि भगवान में चमतकार करने की चमता होती है, परिवर्तन करने की चमता होती है, और लोगों के मन को बदलने की चमता होती है, और जो साधर्ण मनुष्यक की समझ होती है, उस समझ से परे उनकी सोच होती है, तो उसको भगवान कहते हैं, और यही हमको बताया गया है हमारे पूर्वज है, उन्होंने इसी बात को बताया है कि भगवान इस तरह के होते हैं, अब जब यह सारी बिशेशता एंग साधर्ण इंसान में आ जाती है, और वो इस बात को कहता है कि भगवान नहीं होता, ये कुछ बिशेश इंसान होते हैं, उनमें ऐसी चमताय आ जाती है, तो उनको बगवान नहीं मान सकते हैं, आप अच्छी तरह से जानते हैं जिस तरह से शिक्षा के छेत्र में अगर आपको कुछ भी लिखा हुआ दे दिया जाए आज से अगर लिखी हुई कुछ दे दी जाए तो उसके लिए वो सब कुछ बेकार होती थी काल आक्षर बहस बरावर होती थी और उसी चीज को अगर किसी पड़े हुए इंसान के पास में दिया जाता तो वो उसका मतलब समझा देता था लेकिन वो उसका मतलब अपने अनुसार कुछ भी निकाल सकता था और कुछ भी बता सकता था और जो अनपड होता था उसको वह मानना होता था अब सवाल यह उड़ता है कि जब ईश्वर की विशे में जो लोगों को बताया गया है और वो सारी विशिस्ता है एक साधन इंसान में आ जाती है और वो इस बात को जान लेता है कि इश्वर नहीं होता तो इस बात से सबस्ट होता है कि लोगों को बेबकूब बनाया गया था इश्वर के नाम पर क्योंकि जो लोग बेबकूब बनाते हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं कि इसवर नहीं होता by और जैसे ही कोई लोग वहां तक पहुंचने की कौसिस करता है इसवर को पहचानने की उनके साथ में कुछ ऐसा किया जाता है कि वह उस सच्चाई को लोगों तक बता ही नहीं पाता है बीच में उसको रोख दीया जाता है तो भगवान बुद्ध एक ऐसे ब्यक्ति थी जिन्होंने इसको मैं महापुरस भी कहूंगा तो ऐसे ब्यक्ति थी उन्होंने सत्य को पहचाना और भगवान की फोज की और भगवान की फोज में उसने पाया कि जो हमको भगवान की विशेम बता गया है वो एक साधन इंसान की ही विशेष्टा होती है लेकिन कुछ लोग अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए अपनी दुकान चलाने के लिए भगवान के नाम पर धंदा करते हैं भगवान के नाम पर दुकान चलाते हैं अब ये साधन इंसानों को जानना बड़ा कठिन होगा क्योंकि अब ऐसा लगेगा कि ये भगवान के विसे में बिरुद्ध बात कर रहा है तो ये बाते करना विल्कुल इस परस्ट है क्योंकि यह आप अची तरह जानते हैं कि एक सिक्षित बैक्ति और एक एक सिक मैं आपको एक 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 जामपल देखर के बताता हूं कि एक समय ऐसा था अंग्रेजु के समय में जब हमारे देश में एक वर्ग ऐसा था जिसको पढ़ने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं था और जब वर्ग अगर थोड़ा बहुत भी पढ़ना सीख जाता था तो उसकी व्यक्ति को बहुत बड़ा समझा जाता था और आज की दोर में देखा जाए तो उस पढ़ाई को सामान कर दिया गया है और अब चाहे व्यक्ति कितने भी पढ़े लिखे हो चाहे पूरिशिव डिगरी हांसिल कर लो उसको एक सामान मनुसी माना जाता है तो आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि भगवान क्या होता है तो भगवान नहीं होता ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि मैं आपको फिर से पुरानी भूत कालिकों लेकर के चलता हूँ कि उस समय में अगर कोई पढ़ता तो उसको पढ़ने नहीं दिया जाता था उसको इस वर के नाम प कि इस वर ने तुम्हारे लिए पढ़ना मना कर रखा है यानि कि इस वर ने तुम्हारे लिए कह रखा है कि तुम लोग पढ़ नहीं सकते अगर तुम पढ़ोगे तो तो जो शिक्षा है वो एप अबित्र हो जाएगी ये बात कही जाती थी उस समय लोगों से और वो इसका फायदा को उठाते थे उनको पढ़ने नहीं देते थे और जैसे ही तो पढ़ता उसके साथ में इस तरह का दुर्विवार करते थे कि वो ना तो वो खुद पढ़ पाता था और ना ही और जो लोग थे वो उसको देख करके उसके साथ जो दुर्भेवार होता था उसको देख करके वो भी पढ़ना लिखना की सोच भी नहीं सकते थे और वो भी अपने बच्चों को यही बताते थे कि पढ़ना लिखना हमारे लिए नहीं है और ये भगवान का आदेस है कि पढ़ाई लिखाई कुछ विशेस बेक्तियों को ही दी गई है और बाकी जो लोग हैं जो काम करने वाले हैं मजदूरी करने वाले हैं उनको पढ़ने की अनुमती नहीं है उनको अधिकार ही नहीं है पढ़ने का अगर वो पढ़ते हैं तो पढ़ना एक अपराध माना जाता था उस समय में तो आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि इस्वर के विशे में लोग के साथ में किस तरह से दोखा किया जा रहा है इस्वर के विसे में अगर कोई सवाल करता है तो उसको तुरंती उसका समाधन कर दिया जाता है अर्थार्थ उसको इस दुनिया से ही मिटा दिया जाता है और लोगों के मन में डर पैदा कर दिया जाता है जिससे की लोग इसवर के विसे में सवाल करना ही बंद कर देते हैं और यही बात भगवान बुद्ध के साथ में हुए थी भगवान बुद्ध ने अपनी मेहनत से, अपनी तपश्या से, अपने लगन से और अपने लक्ष से, अपने ध्यान केंद्रन से सक्तियां और सिद्धियां हासिल की और उन सिद्धियां और सक्तियों को हासिल करकी जब उसने देखा, लोगों ने देखा कि उनके पास सक्तियां और सिद्धियां है तो लोग उनको भगवान मालने लगे तब भगवान बुद्ध ने कहा था कि मैं कोई भगवान नहीं हूँ सिर्फ मेरे जो मेहनत है लगन है उसी का परिणाम है कि मेरे पास में ये सिद्धिया है तो उन्होंने इस बातों कहा था कि इस दुनिया में कोई भी भगवान नहीं होता सब लोग साधन इनसानी होते हैं अब मैं आपको जो भगवान के बिसे में बता देता हूं कि जब हमारे उपर कोई जुल्म होता है मतलब कि जो साधन बर्ग होता है जिसको समाज अचूत कहता है उसके साथ में अगर कोई लोग दुरविहार करते हैं बुरा बरताव करते हैं तो उनकी रक्षा करने के लिए भगवान क्यों नहीं आता और जो दंड देता है तो उनको भगवान ही क्यों नहीं देता धंड एक बिसेसवर के लोग उनको डंड क्यों देते हैं अगर उनसे गलती हो जाती है तो उनको सजा वही लोग क्यों देते हैं इसवर क्यों नहीं देता तो इससे पदा चलता है कि वो लोग इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं उन्होंने ये कहाता कि इस्वर होता है वो इस बात को अच्छी तरह से जानता है कि इस्वर नहीं होता लेकिन उन्होंने अपनी बुद्धी और दिमाग के जरीए इस बात को लोगों के मन में जिस तरह कोई भी तरीका अपना करके जिस तरह से कहते हैं कि शाम दाम दंड कि उन्होंने लोगों के मन में इस वात को डाले दिया कि इस्वर होता है और इस्वर की खिलाब जो की जाएगा उसको सजा मिलेगी लेकिन वो सजा देगा कौन इस वर तो कभी किसी को सजा देने नहीं आता वो सजा बही लोग देते हैं जिन लोगों ने कहा कि इस्वर होता है तो आप इस बास से इस पश्टूप से समझ चुके होंगे कि इस्वर क्या है तो इस्वर नहीं होता तुम जैसा करम करोगे बैसा ही फल पाओगे अच्छा करम करो अच्छा फल पाओगे तो इसवर के नाम पर बहकावे में नहीं आए इसवर नहीं होता तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्काइब कर देना और अपने जान पहचान वालों में सेयर करना क्योंकि अब जैसे जैसे लोग सिक्षित होते जा रहे हैं उन लोगों की जो पूल है उसको देर देर कोला जा रहा है और मैं इन सब बातों में सबसे बड़ा योगदान कहता हूँ कि सोसल मीडिया सोशल मीडिया एक ऐसा सादन है जिसकी जरीए लोगों को इस बात की जानकरी हो जाती है कि बास्तिताय क्या है क्योंकि एक समय ऐसा था जब मैंने देखा था कि कुछ लोगों ने बताया कि पंचांग होती है पंचांग का पहला पेज पहले पेज को लोग पढ़ते नहीं यह जो लोग पढ़ते हैं वो लोग पंचांग के पहले पेज को नहीं पढ़ते हैं उस पहले पेज पर पंचिंग लगा करके रखी जाती है तो ऐसा क्यों रखा जाता है क्योंकि जो पहले पेज में कुछ ऐसी बाते लिखी हुई है अगर उन बातों को उन लोग के सामने पढ़ा जाएगा तो वो लोग अपने आपको सवाल करने लगेंगे तो इसलिए वो इस बात को जानते थे कि अगर ये बात एक विश्यस वर्ग के पास में पहुंचेगी तो वह लोग हम से सवाल करेंगे तो उन्होंने उसको बंद करके रख दिया है ताकि उनकी दुकान चलती रहे और लोग उनसे सवाल नहीं करे तो उन्होंने बिल्कुल फिक्स कर रखा था कि वो सिर्फ कहेंगे और सुनेंगे नहीं जिन्होंने ये कह रखा है कि इश्वर होता है उन्होंने एक नियम बना लिया कि हम सिर्फ कहेंगे और सुनेंगे नहीं तो इस बात को लेकर कि उन्होंने जितने अपनी पुस्तके थी धर्म ग्रंत की उन धर्म ग्रंत की पुष्टकों में उन्होंने यही लिख दिया था कि हम सिर्फ कह सकते हैं सुन नहीं सकते अगर कोई हमको सुनाने की कौसिस करेगा तो उसके साथ में उचित कारवाई होगी लेकिन जो इस्वर का दावा करते हैं कि इस्वर होता है उनके ओपर कोई भी कारवाई नहीं होती उनको हमेशा सुद्ध और पवित्र माना जाता है ऐसा ही उन लोगों का कहना है और इसी बात को लोगों के दिमात में डाल दे गई है और यह हिस्तिति केवल भारत की ही है क्या विदे सों में भगवान नहीं होते क्या भारत ही एक ऐसा देश है जहां पर यह सब गतिविदिय होती है तो इस बात को आपको समझना होगा और इस अंदे विस्वास के पाखंड से आपको बाहर निकलना होगा और वास्त्विक तामा आपको जीना होगा क्योंकि जो वास्त्विक जीवन है वो ही एक सच्चा जीवन है और जो अन्द विश्वास है जिसका ना कोई हाथ है और ना कोई पैर है ऐसी चीजों पर विश्वास नहीं करें आखमूद करके जब तक सत्य को पूरी तरह से नहीं जान लें तब तक उस पर विष्वास नहीं करें क्योंकि जो बेड़ चाल होती है कहते हैं कि एक बेड़ कुवा मैं जाती है तो सारी बेड़ उसके साथ साथ कुई में चली जाती है तो ये आदत आपको छोडनी होगी चाहे आप पड़े लिखे हो चाहे नहीं हो आपको इस बात को अपनाना होगा कि जो लोग हमसे कहेंगे हम बैसा बिलकुल नहीं मानेंगे जब तक हम उसकी जांच और परक नहीं कर लेते तक तक हम उसको बिलकुल भी अपने जीवन में नहीं उतारेंगी तो मैं उम्मीद करता हूँ कि भगवान वुद्ध ने स्वयम को भगवान नहीं कहा था स्वयम को एक इंसान कहा था तो इस बात से आप अच्छी तरह से सेमत हो चुके होंगे मैं आप से उम्मीद करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सत्य को पहचाने और वास्त्विकता में अपने आपको रखे जो हमारे मन में कचरा भर रखा है रूडी बाजी परमपराओं का इसवर के नाम पर और इसवर के नाम पर लोग हमको खूब अच्छी तरह से ठखते हैं आए दिन हर रोज लोग हमारे सामने आ जाते हैं और इसवर की दुआई देकर हमको खूब ठखते हैं और वो अपने दुकान चलाते हैं क्योंकि जो लोग हमको ठखते हैं उनके पूरवजों ने परमपरा बना रखे पीडी दर बीडी कि जो बास्त्विक जो ग्यान है सच्चाई का वो सिर्प अनीयों को बता जाता है और जो जो अन्य लोग होते हैं उनको बताया नहीं जाता और इसी बज़ा से वो लोगों का फूब सोचन कड़ते हैं पर वाव साहब डॉक्टर बीम्रा अंबीड काएओ उन ही में से एक है उन्होंने भी सत्य को पहचाना था और पहचान करके ही उन्होंने धर्म के बिशे में कहा था कि धर्म बास्तिविक्तामे धर्म क्या है तो मैं आपसे निवेदल करता हूँ कि आपको यह बात समझ में आई होगी और आपको बात समझ में आई होगी कि ये मैं इसकरा से उम्मीद करता हूं और मैं आप से फिर से एक बात कहता हूं कि आपको कोई भी काम करना है अपने दिमाग से अपने बुद्धी से ही करना है किसी दूसरे की बुद्धी का उप्यों नहीं करना दूसरे की बुद्धी का अगर उप्यों करना है तो उसको पह की में सही है या गलत है धन्यवाद